शेयर बाजार में गुरुवार 14 मार्च को तेजी लौटी और बीएसई सेंसेक्स 335 अंक चढ़कर बंद हुआ। निफ्टी ने भी 22,150 के स्तर को दोबारा हासिल कर लिया। छोटे और मझोले शेयरों में भी जमकर खरीदारी देखी गई। बीएसई मिड कैप इंडेक्स दो दशमलव दो आठ फीसदी और बीएसई स्मॉल कैप इंडेक्स तीन दशमलव एक एक फीसदी की तेजी के साथ बंद हुआ। इसके चलते शेयर बाजार में निवेशकों की संपत्ति आज करीब आठ लाख करोड़ रुपए बढ़ गई। बैंकिंग को छोड़कर बीएसई के सभी सेक्टोरल इंडेक्स भी हरे निशान में बंद हुए। कारोबार के अंत में बीएसई सेंसेक्स तीन सौ पैंतीस दशमलव तीन नौ अंक या जीरो दशमलव चार छह फीसदी की तेजी के साथ तिहत्तर हजार सत्तानवे दशमलव दो आठ अंक पर बंद हुआ। वहीं एनएसई का पचास शेयरों वाला इंडेक्स निफ्टी एक सौ तिरपन दशमलव तीन जीरो अंक या जीरो पॉइंट सात जीरो फीसदी की तेजी के साथ बाईस हजार एक सौ इक्यावन पॉइंट जीरो जीरो के स्तर पर बंद हुआ। बीएसई में लिस्टेड कंपनियों का कुल मार्केट कैपिटलाइजेशन आज चौदह मार्च को बढ़कर तीन सौ अस्सी पॉइंट जीरो नाइन लाख करोड़ रुपए पर पहुंच गया, जो इसके पिछले कारोबारी दिन यानी बुधवार तेरह मार्च को तीन सौ बहत्तर पॉइंट एक छह लाख करोड़ रुपए था। इस तरह बीएसई में लिस्टेड कंपनियों का मार्केट कैप आज करीब सात दशमलव नौ तीन लाख करोड़ रुपए बढ़ा, या दूसरे शब्दों में कहें तो निवेशकों की वेल्थ में करीब सात दशमलव नौ तीन लाख करोड़ रुपए का इजाफा हुआ। बीएसई सेंसेक्स के तीस में से अठारह शेयर आज तेजी के साथ बंद हुए। इसमें भी एचसीएल टेक के शेयरों में सबसे अधिक दो दशमलव आठ तीन फीसदी की तेजी रही। इसके बाद विप्रो, भारती एयरटेल, इन्फोसिस और एल एंड टी के शेयरों में सबसे अधिक तेजी रही और ये एक दशमलव छह छह फीसदी से लेकर दो दशमलव चार तीन फीसदी तक की तेजी के साथ बंद हुए। वहीं सेंसेक्स के बाकी बारह शेयर गिरावट के साथ बंद हुए। इसमें भी एक्सिस बैंक का शेयर एक दशमलव छह आठ फीसदी की गिरावट के साथ टॉप लूजर्स रहा। वहीं IndusInd bank, Bajaj finance, ITC और जेएसडब्ल्यू स्टील के शेयर जीरो दशमलव सात छह फीसदी से लेकर एक दशमलव तीन तीन फीसदी की गिरावट के साथ लाल निशान में बंद हुए। कैसी रह सकती है बाजार की चाल? प्रोग्रेसिव शेयर्स के आदित्य गग्गर का कहना है कि आखिर आज भारतीय शेयर बाजारों में राहत भरी रैली देखने को मिली। उतार चढ़ाव भरे शुरुआती कारोबार के बाद एक तरफा रिकवरी देखने को मिली। मिड और स्मॉल कैप सेगमेंट में जोरदार रिकवरी आई, जिसके कारण बैंक निफ्टी को छोड़कर बाजार में कुल मिलाकर तेजी रही। आरएसआई में एक हिडन बुलिश डाइवर्जेंस के साथ निफ्टी ने एक छोटी ग्रीन कैंडल बनाई, जो अपट्रेंड के कायम रहने का संकेत है। अब नीचे की तरफ निफ्टी के लिए इक्कीस हजार नौ सौ बीस पर सपोर्ट और ऊपर की तरफ बाईस हजार तीन सौ बीस पर रेजिस्टेंस दिख रहा है। एलकेपी सिक्योरिटीज के रूपक डे का कहना है कि मार्केट सेंटीमेंट नेगेटिव बना हुआ है, क्योंकि निफ्टी डेली टाइम फ्रेम पर पिछले कारोबारी सत्र की कैंडल के निचले आधे हिस्से के आसपास कंसोलिडेट हुआ है। इसके अलावा आरएसआई में मंदी के क्रॉसओवर के साथ निफ्टी इक्कीस ईएमए से नीचे बंद हुआ है। हालांकि तेजड़िए सत्र के अंत तक निफ्टी को फिर से राइजिंग चैनल में धकेलने में कामयाब रहे, जिससे तेजी के ट्रेंड को टालने की संभावना दिख रही है। अब आगे निफ्टी को बाईस हजार दो सौ से बाईस हजार दो सौ पचास के जोन में रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ सकता है। बाईस हजार दो सौ पचास की बाधा को पार करने के बाद निफ्टी निकट अवधि में बाईस हजार पाँच सौ की ओर बढ़ सकता है। नीचे की तरफ इसके लिए बाईस हजार पचास से बाईस हजार पर सपोर्ट नजर आ रहा है।